जैसा कि आप सभी को पता है कि चीन के लोग जीव जंतुओं को भी खाते हैं, लेकिन उनकी इसी आदत की वजह से एक जीव विलुप्त होने की कगार पर आ चुका है। आज की इस video में हम जानते हैं उस जीव के बारे में। हेलो दोस्तों, मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो Discover TV India. तो चलिए शुरू करते हैं। यह एक बहुत ही दुर्लभ जीव है जिसका नाम चाइनीज़ जाइंट Salamander है। यह चीन के यांगत्जे नदी जैसे कई जल स्रोतों में पाया जाता है। चीन के अलावा यह Salamander अमेरिका और जापान में भी मिलता है, लेकिन चीन में पाया जाने वाला सबसे बड़ा होता है। Salamander का इतिहास सत्रह करोड़ साल पुराना होने की वजह से इसे जीवित जीवाश्म भी कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह डायनासोर की प्रजाति से विकसित हुआ है। चीन के लोगों ने इस Salamander को साल 1970 से खाना शुरू किया था। इसके बाद लोगों को चाइनीज़ जाइंट Salamander इतना भाया कि इसकी खपत तेज़ी से होने लगी। इसका इतिहास जितना पुराना है उतना ही महंगा है। बता दें कि चीन में चाइनीज़ जाइंट Salamander का दो किलो मांस पंद्रह सौ डॉलर यानी भारतीय एक लाख तेरह हज़ार रुपये का मिलता है। लेकिन अब ये जीव विलुप्त होने की कगार पर आ चुका है। बता दें कि यह इकलौता ऐसा जीव एम्फीबियन है जो पूरी ज़िंदगी पानी के अंदर ही रहता है, जबकि इसमें मछली की तरह गिल्स नहीं होते। इसकी त्वचा छेद वाली होती है जिससे इन्हें ऑक्सीजन मिलती है। चीन में पाया जाने वाला जायंट Salamander सबसे लंबा होता है। इसकी लंबाई इंसान के बराबर करीब पाँच पॉइंट नाइन्टी फीट तक हो सकती है। तो आपको ये video कैसा लगा मेरे को कमेंट करके बताएं। अगर video अच्छी लगी तो लाइक करना नहीं भूलें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। तो मिलते हैं आपसे अपनी नई video में, तब तक खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपनी स्वीटी को इजाज़त दीजिए। बाय।